तमाम नाज़रीन को अस्सलाम बेनज़ीर प्रोग्राम की एक न्यू अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रही है। नौ हज़ार रुपए की पेमेंट तो लोगों को मिल रही है, लेकिन सबसे बड़ी और अहम खबर ये है, आप लोगों को अठारह हज़ार भी मिलना शुरू हो चुके हैं। ये अठारह हज़ार आप कैसे वसूल कर सकते हैं? और बहुत बड़ी तादाद लोगों की अब अहल होना दोबारा से शुरू हो चुकी है। इनमें कौन से ज़्यादा अफराद हैं जिनको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ़ से अब अहल किया जा चुका है और वो अपने पैसे आज ही जाकर निकलवा सकते हैं? क्या उनमें ये लोग नाअहल वाले हैं या जाँच पड़ताल वाले हैं या कोई और लोग हैं जिनको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ़ से अब अहल किया जा रहा है? मुकम्मल तफसीलात से आपको आगाह करें कि उससे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, यूट्यूब चैनल स्किल सच को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना सवाल हमें भेज दीजिए। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर ये है, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ़ से बिलाखिर अब नौ हज़ार की बजाय लोगों को अठारह हज़ार रुपए तक की रकम दी जा रही है। अब बहुत बड़ा सवाल ये है, आप इस रकम को कैसे वसूल कर सकेंगे? कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन आ रहा होगा, हमने तो नौ हज़ार पे एक दफ़ा वसूल कर लिए हैं, क्या हमें अब भी अठारह हज़ार मिल सकते हैं? हम लेने के लिए जा सकते हैं या नहीं? हुकूमत पाकिस्तान की तरफ़ से बहुत ज़्यादा तादाद लोगों की ऐसी है जिनको अब अहल होने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। अब उनको अहल किया जा रहा है। अगर आप भी अहल होना चाहते हैं, अब काफ़ी लोग ये क्वेश्चन करते हैं, हम नाअहल हैं, हम अहल हो सकते हैं। जी हाँ, आप भी अहल हो सकती हैं, आपको एक नया सर्वे कराना पड़ेगा। लेकिन जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ़ से अब नए लोगों को अहल किया जा रहा है, इसमें अगर उन्होंने नौ हज़ार रुपए की पहली पेमेंट वसूल नहीं की है तो आज ही जाकर अपनी पहली पेमेंट भी वसूल करें। अगर उनकी पिछली पेमेंट भी बची हुई है तो वो भी उनको मिलने जा रही है। हुकूमत की तरफ़ से जितने भी लोग जिनका नौ सौ अड़तीस का एरर आ रहा था तो उनको हुकूमत पाकिस्तान अब अहल करना शुरू कर दिया है। जिनका 938 का एरर था, उन्होंने ई नादरा सेंटर से राब्ता किया, वहां से एक एन का टोकन लिया, वहां पर वेरिफिकेशन भी करवाई, टोकन लिया, फिर उसको जमा करा दिया उन्होंने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर में। दफ्तर में जमा कराने के बाद उनको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ़ से अब अहल कर दिया गया है। काफ़ी बड़ी तादाद में अठारह हज़ार रुपये भी किस्त लोगों की आई हुई है, नौ सौ अड़तीस एरर वालों की। तो ऐसे तमाम अफराद आप भी अपनी किस्त जाकर निकलवा सकते हैं। जिनको नौ हज़ार रुपये की पहली किस्त मिल चुकी है, अब उनको दूसरी किस्त का इंतज़ार है, तो दूसरी किस्त आपको अगस्त के महीने में मिलने जा रही है। अगस्त के आखिरी दिनों में आपके अकाउंट में किस्त मुंतकिल होना शुरू हो जाएगी और आप इसको बैंक के एटीएम से भी निकलवा सकेंगे। जिन लोगों ने अकाउंट खुलवाए होंगे तो वो सिर्फ़ एटीएम से वसूल करेंगे, ताहम जिन लोगों ने अकाउंट नहीं खुलवाए होंगे तो उनको रिटेलर शॉप या डिवाइस के ज़रिए किस्त फराहम की जाएगी। वीडियो के आखिर में वीडियो को लाइक कर लें, यूट्यूब चैनल स्किल सच को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना सवाल हमें भेज दीजिए।